Hi guys, so welcome back to the Constant Guide. देखिए, ये आप लोग की इंटरव्यू सीरीज चल रही है और उसमें आपका ये नेक्स्ट क्वेश्चन है कि why banking after engineering. Also ये आंसर उनके लिए वैलिड है जो जिन्होंने बीएससी मैथमेटिक्स से कर रखा है या फिर कहीं ना कहीं कोई डेटा साइंस या फिर डेटा एनालिटिक्स का कोई कोर्स कर रखा है या फिर आपने डिप्लोमा कर रखा है, तो भी आप ये घुमा फिरा के आंसर दे सकते हो। मैं आपको तीन से चार पॉइंट बताऊंगा कि किस तरह से आप अपने आप को इंजीनियर होने का फ़ायदा बता सकते हो कि वो बैंक में कैसे फ़ायदा करेगा, और उनको ही मिक्स करके आपको एक आंसर बनाना है। ठीक है, चारों पॉइंट ध्यान से सुनिएगा। देखिए, सबसे पहले कि आपको अपनी इमेज प्रोजेक्ट करनी है ऐसा टेक सैवी कि सर जैसे टेक्नोलॉजिकल वर्ल्ड में कुछ भी सर नया टेक्निकल अपडेट आता है, नए फ़ोन आते हैं, फ़ोन में कोई अपडेट आता है या फिर कोई सर नई टेक्नोलॉजी आती है, सर उनको मैं बहुत जल्दी देख लेता हूँ और समझ लेता हूँ। ठीक है, तो इससे क्या होता है कि मैं जितनी भी नई टेक चीज़ें होती हैं सर मैं उनसे रूबरू रहता हूँ। ठीक है, तो ये आपको कहाँ फ़ायदा करेगी, आप जिस भी बैंक में जा रहे हो और हर बैंक की एक एप्लीकेशन होती है, ठीक है, हर बैंक का अपना कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजिकल ड्रिवन पूरी दुनिया हो चुकी है। तो जब आप बैंक में जाओगे तो वहाँ पर जो भी एप्लीकेशन उनका है, लाइक एस बी आई का योनो है, ठीक है, अब कस्टमर आता है, कस्टमर योनो को लेकर पचास प्रॉब्लम होती है, उनको आप कुछ भी नई प्रॉब्लम हुई, उनका कुछ भी सर्वर लॉगिन नहीं हो रहा, या अपडेट आ गया है, बैलेंस चेक करना है, एफ डी देखनी है, लोन का अमाउंट कैसे चेक करना है, आप उनको योनो में हर तरह से हेल्प कर सकते हो और आपका ये जो टेक सेवी नेचर है ये इसमें और उसको हेल्प करेगा। ठीक है, पहली बात। दूसरी बात, इसी में टेक वाले में आप एक चीज़ और जोड़ देना कि कई बार क्या होता है, देखो कि जो टेक्निकल पूरा काम होता है या फिर ये जो हार्डवेयर का भी काम होता है उसके लिए बैंक के पास बंदे होते हैं, ठीक है, लेकिन लेकिन जैसे मान लो कभी कभी क्या होता है कि मैं अपना एग्जांपल दूं, जैसे मान लो कल भी परसों क्या हो गया था कि मान लो प्रिंटर नहीं चल रहा था, ठीक है, अब हमको इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट प्रिंट, प्रिंट करना था, दूसरे प्रिंटर से कनेक्ट करने में टाइम लग रहा था, अब ये प्रिंटर से कनेक्ट कर, मतलब प्रिंट निकालना था, तो अब क्या है, हमने फ़ोन किया, जो प्रिंटर वाला होता है वो आधे घंटे में आता है, हमने देखा मिलके थोड़ा सा मैंने उसको ठीक किया, रीस्टार्ट किया, तो सिस्टम चल गया। तो कहीं ना कहीं जब भी टेक्निकल प्रॉब्लम या फिर हार्डवेयर प्रॉब्लम होती है तो उसमें भी हम चीज़ों को डिले नहीं होने देंगे। और बता देना कि सर मैं वहाँ पे और चीज़ों को, जैसे मान लो हार्डवेयर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो मैं उसको सर बहुत तेज़ कर लेता हूँ, लाइक पीसी काम नहीं कर रहा है, स्कैनर नहीं कर रहा है, चूँकि मैं सर इन सारे कंपोनेंट से कहीं ना कहीं डील कर चुका हूँ, सर मैं इनको रेगुलर यूज़ करता हूँ, तो सर मेरी एक हैबिट है, इनमें इनकी वजह से कभी कोई प्रॉब्लम डिले नहीं होगी। ये हो गया आपका पहला point point sorry tech nature, ठीक है। दूसरा आप बताओगे कि जो ऑनेस्ट ओपिनियन होता है कि सर सैलरी, पर्क्स और करियर ग्रोथ और क्या बोलते हैं स्टेबिलिटी, ये एक में रहेगा कि sir obviously sir salary भी अच्छी सर बैंक प्रोवाइड करता है सर। दूसरा सर पर्क्स काफ़ी अच्छे होते हैं, पर्क्स में दो तीन चीज़ बता देना कि सर लोअर इंटरेस्ट रेट पे sir home loan, car loan वगैरह मिल जाते हैं, सर अकोमोडेशन मिलता है और भी सर ग्रेचुटी वगैरह मिलता है, तो ये पर्क्स हो गए, ठीक है। प्लस करियर ग्रोथ बता देना एग्जांपल कि सर जैसे दो तीन एग्जांपल, जैसे अरुंधति भट्टाचार्य मैम, वो पीओ से ही चेयरमैन बनी थी सर, तो ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है, हो गया। और स्टेबिलिटी, तो स्टेबिलिटी में एग्जांपल आप दे देना, जैसे मान लो कि सर अभी कोरोना में सर जितने में सर मेरे सर IT friend थे सर मैक्सिमम के सर जॉब लॉस हो गई थी, लेकिन सर जो लोग बैंक्स में थे या फिर कहीं ना कहीं किसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में था सर तो उनकी जॉब्स बची, कहीं करियर की स्टेबिलिटी भी होती है सर, तो इसलिए मुझे ये और लिक्विड सेक्टर लगता है, ठीक है। ये आपका उसी में आंसर रहेगा, ठीक है। तीसरा आपका पॉइंट जो बनेगा वो ये बनेगा, और प्लस ये आंसर उनके लिए ज़्यादा यूजफुल रहेगा जो मैथमेटिक्स से कहीं ना कहीं पढ़े हैं या फिर डेटा एनालिटिक्स या फिर डेटा साइंस पढ़ के आए हैं कि सर जब मैं सर banking में आऊँगा सर तो जो मैंने अपने कॉलेज टाइम में सर डेटा एनालिटिक्स या फिर डीआई वगैरह पढ़ रखी है, लाइक जैसे सीएस वाले बंदे होते हैं वो डीएस पढ़ते हैं, डेटा स्ट्रक्चर पढ़ते हैं, तो सर इसका मुझे बहुत यूज़ होगा। और सर इससे बैंक में सर कोई भी लाइक नंबर क्रंचिंग वाली चीज़ है सर, बीइंग है सर मैनेजर, मुझे सर लोन्स वगैरह देखने होंगे सर, तो वहाँ मुझे मुझे नंबर क्रंचिंग करनी होगी और सर मुझे अपना लॉजिकल रीजनिंग लगाना होगा कि सर मुझे इतना बड़ा ये लोन है, पास करना है कि नहीं करना है। सर उन चीज़ों में सर मैं आपकी बहुत हेल्प कर पाऊँगा, क्योंकि सर मेरा डेटा एनालिटिकल स्किल्स मेरी काफ़ी अच्छी हैं और सर मैं लॉजिकली चीज़ों को कॉम्प्रिहेंड करके एक प्रिपेयर कर सकता हूँ प्लान कि आगे चीज़ों को करना है कि नहीं करना है, ठीक है। तो आप अपने आप को ये धीरे धीरे बताते बताते आप अपने आप को अपने में ले आना, सर मैं ऐसा हूँ, मैं, मैंने ये पढ़ रखा है, मैंने ये देख रखा है, ठीक है। अब कैसे आपको इन तीनों से मिला के आंसर बनाना ये आप बना लेना, तीनों को पॉइंट को मिला के, टेक सेवी, और दूसरा आपको बताना है पर्क सैलरी का, और तीसरा आपको बताना being good at analytical skills and at logical skills, ठीक है। चलो बाय।